नमस्कार मित्र बंधुओं, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मजे में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के जो C नाम वाले जातक हैं, जैसे चंद्र, चंदा, चंदन, चंद्रलोक, चंपा, चमेली, चंदेश्वर या इसके अलावा ऐसे और भी बहुत लोग हैं जिनका नाम सी अक्षर से शुरू होता है। तो इनका जो आने वाला समय है यानी कि 2023, इनके लिए कैसा बीतेगा, सवाल बहुत महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनिएगा। तो आइए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं आपके आने वाले समय के बारे में। मित्रों, सबसे पहले बात करते हैं आपके प्रेम जीवन के बारे में। आपकी जो लव लाइफ है वो कैसी रहेगी। तो लव लाइफ के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए मिला जुला कर बेहतर रहेगा। आप में से जो भी लोग अब तक सिंगल हैं और आने वाले वक्त में अगर आप मिंगल होना चाहते हैं, अपने प्रेम जीवन की शुरुआत करना चाहते हैं, तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, आपके लव लाइफ की शुरुआत अवश्य होगी। मित्रों, आप में से जो भी लोग आने वाले वक्त में प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो प्रेम विवाह के दृष्टिकोण से भी आपका समय आपके पक्ष में होगा। साल के अंत से पहले अगर आप प्रेम विवाह की प्लानिंग करते हैं तो आपके भाग्य का सपोर्ट, आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। लेकिन मित्रों, संभावना है कि साल के शुरुआती कुछ महीनों में आप दोनों के बीच में आपसी तनाव, आपसी मनमुटाव बहुत ज़्यादा होगा। छोटी मोटी बातों के कारण आप दोनों के बीच में बहस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, परंतु संबंध खत्म नहीं होगा। आपके भाग्य का सपोर्ट आपके साथ रहेगा और संबंध खत्म नहीं होगा, लेकिन परेशानी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। मित्रों, इसके बाद है आपका कैरियर। तो कैरियर के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके पक्ष में होगा और कैरियर के दृष्टिकोण से आपके भाग्य का सपोर्ट, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। अगर आप नौकरी करते हैं तो नौकरी के क्षेत्र में आपकी तरक्की अवश्य होगी। अगर आप नौकरी स्विच करना चाहते हैं, नौकरी बदलना चाहते हैं, तो नौकरी बदलने के दृष्टिकोण से भी आपका समय अच्छा रहेगा। अगर आप सोच विचार करने के बाद नौकरी बदलते हैं तो वो आपके लिए ठीक रहेगा। मित्रों, आप में से जो भी लोग अब तक बेरोजगार हैं तो चिंता बिल्कुल भी ना करें। आने वाले वक्त में अगर आप नौकरी की तलाश करते हैं तो आपको नौकरी अवश्य मिलेगी और आपको जो नौकरी मिलेगी वो बहुत ज़्यादा शानदार और लाजवाब होगा। इसके बाद है आपका आर्थिक जीवन। मित्रों, आर्थिक जीवन आपका उतना अच्छा नहीं रहेगा। आपकी जो कमाई है उसमें बढ़ोतरी तो अवश्य होगी, लेकिन जो जमा पूंजी है वो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके खर्च में भी बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो जाएगा।
और आपकी जो कमाई है, मान लो आप रोज़ कमाते हो दो सौ रुपये, तो आपका खर्च हो जाएगा ढाई सौ रुपये, यानी कि जो कमाई का स्रोत है वो बढ़ेगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपका जो फिजूल खर्ची है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसके कारण आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो अगर संभव हो तो अपने फिजूल खर्ची पर आपको काबू करना चाहिए और किसी भी इंसान के साथ में अगर आप पैसों का लेन देन करते हैं तो पैसों के लेन देन में भी आप सावधान रहें, अन्यथा परेशानी आपको बहुत ज़्यादा होगी। मित्रों, इसके बाद है आपका पारिवारिक जीवन। तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय एवरेज होगा, उसमें उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा होते रहेगा। साल के शुरुआत में आपके घर के लोग ठीक रहेंगे, लेकिन साल के मध्य में ही घर के सभी लोग आपस में उलझ जाएंगे। तो जहां तक हो सके अपने घर वालों को आप मिलाकर रखें, परिवार के सभी लोगों के साथ में अपनी सहानुभूति को आप जोड़ कर रखें, क्योंकि परिवार के चेन को आपको मजबूत हर हाल में करना होगा। क्योंकि अगर आप ये नहीं करते हैं तो आपका पारिवारिक जीवन बिखर जाएगा, एकदम बेकार हो जाएगा। मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले वक्त में आपको कौन सा उपाय करना चाहिए, जिस उपाय को करने से आपका जो आने वाला वक्त है वो अच्छा और मजबूत होगा। मित्रों, उपाय बहुत ज़्यादा सामान्य है। 2023 में आपको कम से कम मंगलवार और शनिवार के दिन भगवान शनि का और हनुमान जी का पूजा करना है। अगर आप ये कर लेते हैं तो आने वाले वक्त में आपके लाइफ में परेशानी, समस्याएं बहुत कम होगी, एकदम ना के बराबर होगी। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूँ सारी बातें आपके सामने में स्पष्ट हो गई होगी और मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा, Special Rashi को आपने सब्सक्राइब अवश्य कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट कर दीजिएगा। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।